अस्सलाम वालेकुम डियर लर्नर्स, और बात हो रही है अपॉर्चुनिटी रिकग्निशन की, Innovation की, Creativity की। लेकिन हम इतने इनोवेटिव और क्रिएटिव क्यों नहीं हो पाते? यानी हम शिकायत बहुत करते हैं कि लोग हमें इनोवेटिव या हमें अपना क्रिएटिव आइडिया जो है वो ज़्यादा एक्सरसाइज करने की इजाज़त नहीं देते। सो, ये क्या चीज़ें हैं? ये एक्चुअली वो बैरियर्स हैं जिनके बारे में हम शिकायत कर रहे होते हैं कि जिसकी वजह से हम ज़्यादा इनोवेटिव या ज़्यादा क्रिएटिव नहीं हो पाते। आइए देखते हैं वो कौन कौन से बैरियर्स हैं। सबसे पहला बैरियर तो आ जाता है पर्सनल बैरियर, यानी आप खुद भी इनोवेटिव और क्रिएटिव नहीं हो सकते। मिसाल के तौर पे एक पर्सनैलिटी और एक बिहेवियर भी होता है। बहुत से लोग ज़्यादा रिस्क नहीं लेना पसंद करते, वो बहुत जल्दी एक सादी सी प्रोडक्ट या एक सादी सी सर्विस बना के मार्केट में जाना चाहते हैं और अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं। बहुत से लोग आउट ऑफ the box सोचने की कैपेसिटी नहीं रखते और अगर रखते भी हैं तो डर जाते हैं और वो इतने ओपन टू एक्सपीरियंस नहीं होते। फिर उसके बाद आ जाता है सोशल प्रेशर। आप अपना आइडिया किसी को जाके सुनाते हैं और साथ ही लोग कहना शुरू कर देते हैं ये तो बहुत वियर्ड आइडिया है, ये तो बहुत बुरा आइडिया है, ये तो आइडिया ही हमें समझ में नहीं आ रहा। जब आपको इस तरह की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं कि ये बहुत ही वियर्ड आइडिया है, तो आप सोशल प्रेशर में आना शुरू हो जाते हैं। और फिर अगर आप क्रिएटिव हों भी या इनोवेटिव हों भी तो भी आप अपने Creativity को कर्टेल करना शुरू कर देते हैं, कम करना शुरू कर देते हैं, अपने आइडिया को सादा करना शुरू कर देते हैं। फिर उसके बाद आ जाता है लैक ऑफ पैशन। हो सकता है इनिशियली आपके पास आइडिया बहुत अच्छा हो, आप बहुत एक्साइट हो रहे हो, but with the passage of time आप अपना पैशन खो देते हैं, आप अपनी डायरेक्शन खो देते हैं। पैशन और डायरेक्शन के चले जाने से भी आपकी Innovation और आपकी Creativity कम हो जाती है। फिर सबसे बड़ी बात आ जाती है fear of failure. Fear of failure, बहुत से जितने भी फियर्स हैं दुनिया में उनमें बहुत टॉप रेटेड फियर है। आपको ये खौफ होता है कि कहीं आप नाकाम ना हो जाएं, क्योंकि नंबर वन आपका आइडिया, आपका प्रोडक्ट, आपका सर्विस बहुत इनोवेटिव होता है, आपने लोगों को जाके सुनाया होता है, लोगों ने इसके ऊपर बहुत सी बातें आपको की होती हैं, आप ऑलरेडी सोशल प्रेशर में आए होते हैं। फिर जब आप उसको एक अपनी मार्केट टेस्टिंग की तरफ लेके जाते हैं तो ऑलरेडी आपके दिल में ये खौफ बैठ गया होता है कि मेरी प्रोडक्ट या मेरी सर्विस या मेरा बिजनेस मॉडल नहीं चलेगा। ये जो फियर ऑफ फेलियर है बाज़ औक़ात ये आपको गलत फैसलों की तरफ ले जाता है। और उसके बाद आ जाता है मेकिंग सम प्रायर अजम्पशंस। कुछ ऐसी अजम्पशंस हैं जो आपने पहले से ही अपनी बहुत सी बातें पहले से अपने जहन में बैठा ली होती हैं। मिसाल के तौर पर मेरी प्रोडक्ट इतनी इनोवेटिव है, लोग ज़्यादा welcome नहीं करेंगे। मेरी प्रोडक्ट इतनी इनोवेटिव है, शायद मेरे पास इसके रिसोर्सेज नहीं आएंगे। मेरा आइडिया इतना इनोवेटिव है, शायद मेरे लिए मुझे कोई इन्वेस्टर नहीं मिलेगा। ये सारी प्रायर अजम्पशंस बेसिकली वो जो आपका एक मैग्नीट्यूड है ना कि आप कितने क्रिएटिव या कितने इनोवेटिव हो सकते हैं, उस मैग्नीट्यूड को कम या ज़्यादा कर रहा होता है। सो, सबसे पहला बैरियर तो पर्सनल बैरियर है। आप खुद फैसला करेंगे कि आपको कितना क्रिएटिव और कितना इनोवेटिव होना है। फिर आ जाते हैं कल्चरल बैरियर की तरफ।
कल्चर बेसिकली है क्या? कल्चर होता है शेयर्ड वैल्यूज, शेयर्ड बिलीव्स और the practices of the people. और अगर ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर की बात करें तो एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उसके एम्प्लॉयज़ जो भी वैल्यूज़, बिलीफ या प्रैक्टिसेस आपस में शेयर करते हैं वो एक कल्चर बन जाता है। कुछ ऐसी फर्म्स होती हैं जिनमें Creativity और Innovation को डिस्करेज किया जाता है। पहली बात तो ये कि शायद वहाँ पर उसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती, और दूसरी बात ये होती है कि वहाँ पर बहुत से कॉन्फ्लिक्ट्स या बहुत से और ऐसे इश्यूज हो सकते हैं या लेग पुलिंग हो सकती है, या वहाँ कल्चर ही ऐसा नहीं होता कि जिसमें लोग अपने क्रिएटिव आइडियाज़ को सामने लेकर आएँ। ये भी बात याद रखिए, कुछ इंडस्ट्रीज ऐसी होती हैं जिनमें Creativity के बगैर गुजारा नहीं होता। मिसाल के तौर पर अगर आप कोई एडवर्टाइजिंग एजेंसी ओपन करने का सोच रहे हैं, बगैर क्रिएटिव डिपार्टमेंट के आपको गुजारा नहीं हो सकता। अच्छा, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कल्चर क्यों डेवलप हो जाता है कि लोग इनोवेटिव या लोग क्रिएटिव क्यों नहीं रहते? नंबर वन, या तो उनके पास ट्रेनिंग नहीं होती, या फिर दूसरा उनके पास जो डायरेक्शंस होती हैं वो डायरेक्शंस मिसगाइडिंग होती हैं। Creativity और Innovation के लिए हमें एक ओपन कल्चर चाहिए होता है, एक एक्सपेरिमेंटल कल्चर चाहिए होता है, एक ट्रस्ट का कल्चर चाहिए होता है। बाज़ औक़ात वो एक्सपेरिमेंटल और ट्रस्ट का कल्चर डेवलप नहीं हो पाता, इसीलिए जब हम कोई अपना आइडिया लेके जाते हैं किसी सीनियर के पास, वो हम पे ट्रस्ट नहीं कर रहा होता और हमारे आइडियाज़ को बार बार रिजेक्शन मिल रही होती है। उसके अलावा लैक ऑफ मोटिवेशन हो सकता है। आपका स्टार्टअप है, आपने अपने साथ जो दो तीन लोगों को टीम में रखा है, आप उनको ठीक से मोटिवेट नहीं कर पा रहे। आप खुद बहुत मोटिवेटेड हैं, लेकिन वो एक फील आप डिलीवर नहीं कर पा रहे, आप पहुंचा नहीं पा रहे अपनी टीम तक, और आपकी जो टीम है वो Innovation और Creativity से घबरा रही है। फिर उसके बाद आ जाता है कि लैक ऑफ बेसिक एबिलिटी। अगर आपको याद हो तो Innovation में हमने कहा था Innovation है क्या। Innovation ये नहीं है कि आपका आइडिया बहुत इनोवेटिव हो, बहुत यूनिक हो, या Creativity ये नहीं है कि आपका आइडिया बहुत नॉवल हो। उस आइडिया को एग्जीक्यूट करने के लिए आपके पास एबिलिटी, कैपेबिलिटी और रिसोर्सेज भी होने चाहिए। बाज़ औक़ात आपके पास वो रिसोर्सेज नहीं होते। So access to the resources या आपकी लैक कर रही हो आपकी बेसिक एबिलिटी और कैपेबिलिटी, ये तमाम चीज़ें जब एक कल्चर में एम्बेड हो जाती हैं तो आपका स्टार्टअप या आपका एक स्मॉल फर्म या आपका एक मीडियम साइज फर्म, उसके अंदर क्रिएटिव और इनोवेटिव बिहेवियर्स नहीं परवान चढ़ते। फिर आ जाते हैं फिजिबिलिटी बैरियर्स। अच्छा, फिजिबिलिटी बैरियर्स क्या हैं? फिजिबिलिटी बैरियर्स ये होते हैं कि आपके पास जो इनोवेटिव आइडिया है उसने एक बिजनेस आइडिया के अंदर ट्रांसफॉर्म होना है, क्योंकि एग्जीक्यूशन यहीं से आएगी। बाज़ औक़ात आइडिया बहुत अच्छा होता है, लेकिन अगेन जब वो ट्रांसफॉर्म होता है एक बिजनेस आइडिया में तो उसकी फाइनेंशियल वायबिलिटी नहीं आ रही होती है ना। फाइनेंशियल या तो वो चीज़ इतनी ज़्यादा इनोवेटिव हो जाती है कि बहुत ज़्यादा कॉस्ट इन्वॉल्व हो रही होती है, आपका ब्रेक इवन पॉइंट ही कितने सालों तक अचीव नहीं हो पा रहा होता, या आपके पास रिसोर्सेज का एक्सेस नहीं हो पा रहा होता, या बाज़ औक़ात बिजनेस में आपने उस एक प्रोडक्ट या सर्विस को जो डिज़ाइन किया है उसके लिए जो उसकी फ़िक्स कॉस्ट है वो ही बहुत ज़्यादा हाई आ रही होती है, या टीम के लोग नहीं मिल रहे। कहीं ना कहीं जब वो बिजनेस स्टेज या कमर्शलाइजेशन स्टेज पे जा रहा होता है तो वो वहाँ पे जाके फेल हो रहा होता है। जब फेल होना शुरू होता है तो आप अगेन बार बार झिझकना शुरू हो जाते हैं फॉर बीइंग सो क्रिएटिव और सो इनोवेटिव। यही बात आपके बिजनेस मॉडल के साथ भी होती है, ये भी एक बहुत बड़ा बैरियर है। फिर आ जाता है barrier which is regarding to your knowledge and your personal experience. याद रखिए, Innovation और Creativity का ताल्लुक इंट्यूशन से होता है, रिवलेशन से नहीं होता। बाज़ औक़ात ऐसा होता है ना कि हम सोचते हैं कि शायद हम सोएंगे और ख्वाब में हमें कोई ऐसा आइडिया आ जाएगा जिसको हम जब जागेंगे तो रियल वर्ल्ड में जाके इम्प्लीमेंट कर देंगे। वैसे एक आर्टिकल ऐसा है, it's very interesting, it is available on the internet, जिसमें ये बताया गया है कि बहुत सी ऐसी इन्वेंशंस जो ख्वाबों में आई हैं और आके लोगों ने उसको रियल वर्ल्ड में इम्प्लीमेंट किया एंड दे वर सक्सेसफुल। आपका अपना लैक ऑफ नॉलेज, आपका अपना लैक ऑफ एक्सपीरियंस, आपका अपना लैक ऑफ जिसे कहते हैं ना एक्सेस टू द इंफॉर्मेशन, ये सारे के सारे बैरियर्स हैं। इन बैरियर्स को आपने रिमूव करना है। In other words skill improvement भी करनी है, इन अदर वर्ड्स अपने एक्सपीरियंस भी गेन करना है, इन अदर वर्ड्स आप इंफॉर्मेशन तक अपना एक्सेस बेहतर कीजिए ताकि आप ज़्यादा क्रिएटिव और इनोवेटिव हो सकें। आखिर में हम बात करते हैं सबसे क्रिटिकल की, दैट इज़ रेगुलेटरी और प्रोसीजरल बैरियर्स। ये बात याद रखिए, जितना ही इनोवेटिव आइडिया आपके पास हो, कितने ही क्रिएटिव आप क्यों ना हो, बहरहाल आपने उसको अपने मुल्क के रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंदर रहते हुए उसको कहीं रजिस्टर भी करवाना है, उसके पेटेंट राइट्स भी लेने हैं, आपको रॉ मटेरियल तक एक्सेस भी चाहिए। हो सकता है आपका आइडिया इतना इनोवेटिव है लेकिन उसके अंदर जो मटेरियल इस्तेमाल हो रहा है उस मटेरियल की परचेज इतनी आसान ना हो। आपको गवर्नमेंट पॉलिसीज़ भी देखनी है। ये सारे के सारे जो आपके रेगुलेटरी या प्रोसीजरल बैरियर्स हैं इनको भी आपको क्रॉस करना होता है। बाज़ औक़ात हम नहीं क्रॉस कर पा रहे होते, इसीलिए हम Innovation ड्रिवन इकॉनमीज़ नहीं बन पा रहे होते। हम बार बार एफिशिएंसी या उससे भी पीछे चले जाएं, फैक्टर ड्रिवन इकॉनमी तक ही रह जाते हैं कि बस फैक्टर प्रोडक्शन हैं, सादी सादी हम चीज़ें बना रहे हैं और मार्केट में बेच रहे हैं। इन सारे बैरियर्स को क्रॉस करना ज़रूरी है। क्यों? बिकॉज आप एक एंटरप्रेन्योर हैं और एक एंटरप्रेन्योर की इंस्टिंक्ट में होता है कि वो इनोवेटिव भी होता है और वो क्रिएटिव भी होता है। See you in the next video.